यह पंचायद भवन है जिसमें लाखों रुपए का गोटाला हुआ है परावारु राम सरोज जो यहां के परधान है वाल और बाउंडरी के नाम पे काफी पैसा निकाला गया और ना तो वाल बनी और ना ही कोई बाउंडरी का निर्माण हुआ है इसी तरह से गाउं में खनंजे के नाम पे काफी पैसो का गोटाला हुआ है और वहां जगे पे काम नहीं हुआ है आप यह देख लीजिए आपको दिखाना चाहूंगा कि इस पंचायद भवन के नाम पे जो पैसा निकाला गया है बाउंडरी के नाम पे और गेट के नाम पे आपको नाम क्या है मैं सुनील चवरसिया है मैं अरुआ गाउं काहीं निवाची हूं इसी गाउं का यह पंचायद भवन बना हुआ है लेकिन अभीता कि इस पे पंचायद भवन का नाम तक नहीं डला है और हमारे इस गाउं के प्रधान जी इस पंचायद भवन के बाउंडरी वाल और गेट बनवाने के ऊपर लंसम दो लाग 30,000 रुपे निकाल चुके हैं जो अभी तक कुछ भी निर्मार नहीं हुआ है आप देख सकते हैं देखिए कहीं कुछ दिख रहा है आपको कहीं कुछ भी नहीं हुआ है वैसे वैसे ही पड़ा हुआ है इस तरह ज्यादा घ्टाला साइब किसी गाउं में हुआ होगा कि बहुत सारे जो है बहुत पुराने हैं उन्हें के ऊपर बिना वज़ा कि दिखा दिया गया है हम इसको बनवा दिया है उसे पईसा पास करवा के खा गया है सारह प्रकार रहे हैं राम जी के घर घर से सड़क तक सब्सक्राइब 50,000 रुपे यह फेक है पंचाय दोहन बां लाग तीजार पिया यह भी फेख संदी ने खाए राजेज के घर तक लंसम एक लाघ रुपए निकाला गया है यह भी कार्वूली दीनेनाथ के घर से गेलहर सरोज के घर तक एक लाघ उर्पै निकाला गया है बाहर पूर सड़क से फिस रोट शोलिंग रिपेर का का म origin का हमने कूरा करवाया है जिसमें रुपे निकाला गया है कोई काम नहीं हुआ है काम हुआ है लंसम 10 मीटर तक उन्हें खणंजा लगवाया था जो सही है पीचरोड से राज बहादुर के चक तक कि रिपेरिंग कर वाया है जिसमें 2,00,00 रुपे लिए गया है कोई काम नहीं हुआ है राजकुमार के घर से नन्हे पंडित के घर तक नाली का निर्माण लापता है जिसमें 1,00,00 बी निकाला गया है ऐसे बहुत सारे ख़ड़न्जे हैं निकाला तो गया है पैसा लेकिन ब कि आप लोग देखें जन्यवाद